दोस्तों आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। पहाड़ों पर बर्फबारी, दक्षिणी राज्यों में बारिश, जाने दिल्ली, यूपी सहित उत्तर भारत के मौसम का हाल। हम आपको पूरी जानकारी देंगे इस वीडियो में। सबसे पहले आप इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दें। मौसम से जुड़ी जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन दबाकर ऑल पर जरूर क्लिक कर दें। आप कमेंट करके बताएं आपके यहाँ का मौसम कैसा है। दिल्ली एनसीआर, उत्तर प्रदेश, बिहार, राजस्थान, पंजाब, चंडीगढ़, उत्तराखंड समेत उत्तर भारत के राज्य में ठिठुरन बढ़ रही है। जैसे जैसे पहाड़ी इलाके में बर्फबारी की गतिविधियां देखने को मिल रही हैं, वैसे ही निचले इलाके में शीतलहर का असर देखा जा रहा है। इसके अलावा दक्षिणी राज्य की बात करें तो बारिश का सिलसिला थम नहीं रहा है। आइए जानते हैं देश के मौसम का हाल। दिल्ली के मौसम का हाल। राजधानी दिल्ली के तापमान में गिरावट के साथ कोहरे की धुंध देखी जा रही है। दिल्ली में न्यूनतम तापमान सात डिग्री सेल्सियस और अधिकतम तापमान 25 डिग्री सेल्सियस तक रह सकता है। वहीं आने वाले दिनों में दिल्ली में और गिरावट देखने को मिल सकती है। दिल्ली का न्यूनतम तापमान पाँच डिग्री तक पहुंचने की संभावना है। यूपी के मौसम का हाल। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में सुबह कोहरा, धुंध, अधिकांश रूप से बादल छाए रहेंगे। तापमान की बात करें तो यहाँ न्यूनतम तापमान 11 और अधिकतम तापमान 24 डिग्री तक रह सकता है। नोएडा की बात करें, यहाँ न्यूनतम तापमान सात और अधिकतम तापमान 24 डिग्री के आसपास रहने की संभावना है। इन इलाके में बारिश। मौसम पूर्वानुमान एजेंसी स्काईमेट वेदर के मुताबिक दक्षिण तमिलनाडु में हल्की से मध्य बारिश होने की संभावना है। इसके अलावा 24 घंटे में काफ़ी वृद्धि हो गई। तमिलनाडु के कई हिस्से में मध्य से भारी बारिश हो सकती है। केरल मध्य बारिश के साथ एक दो स्थान पर भारी बारिश होने की संभावना है। इसके अलावा जम्मू कश्मीर, मुजफ्फराबाद और गिलगित बल्तिस्तान में कुछ छुटपुट बारिश बर्फबारी होने की संभावना है। उत्तर प्रदेश में सर्दी का सितम बढ़ता जा रहा है। दिन के तापमान में भले ही गिरावट ना हो, लेकिन रात में लगातार पारा लुढ़क रहा है। लखनऊ मौसम केंद्र के वरिष्ठ वैज्ञानिक अतुल कुमार ने बताया है कि पारे और गिरावट आने के आसार हैं। वहीं आगामी दिनों में लगभग दो सेल्सियस की गिरावट आएगी, जबकि दिसंबर के अंत तक ठंड और बढ़ सकती है, जबकि शीतलहर काफ़ी तेज चलेगी। तापमान पाँच डिग्री सेल्सियस के नीचे आने का पूर्वानुमान है। पश्चिमी यूपी में मौसम शुष्क रहने वाला है। पूर्वी यूपी में मौसम साफ रहने की उम्मीद जताई जा रही है। उन्होंने बताया कि मौसम में कोई विशेष बदलाव नहीं होगा, लेकिन ठंडी बढ़ने के आसार हैं। मौसम विभाग के मुताबिक पश्चिमी यूपी में मौसम शुष्क रहने वाला है। पूर्वी यूपी में मौसम साफ रहने की उम्मीद जताई है। कर कोई अलर्ट जारी नहीं किया गया। इन दिनों मौसम शुष्क रहने की संभावना है। इसके साथ ही बाईस दिसंबर तक मौसम शुष्क रहने के आसार जताए गए हैं। पश्चिमी और पूर्वी यूपी में कहीं कहीं मध्य कोहरा असर दिख सकता है। बरेली और मेरठ में न्यूनतम तापमान चार पॉइंट आठ डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। वहीं गाजीपुर में पाँच डिग्री, अयोध्या में पाँच पॉइंट पाँच डिग्री, कानपुर शहर में छः पॉइंट दो डिग्री, नजीबाबाद में सात। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।